सरकार ने काया था कि चलते सत्र में हम जवाब देंगे चलते सत्र में तो जवाब नहीं दिया हम लोग उमीद कर रहे थे कि साइधा आखरी दिन भी वो देंगे लेकिन अभी तो जिस प्रकार से सत्ता पच्किही विधायक और मंत्री तक वेल में आए तो इसे तो आप लगता मोधी सरनेम को लेकर राहुल गांधी के द्वारा दी गई टिपनी पर आज उनको दो साल की सजा मिली है सजा कहीं और मिली हंगामा जारखंड विधान सभा में बरपा है कॉंग्रेस कह रही है कि बीजेपी ने लोगतंत्र को खत्म कर दिया है हमारे साथ बीजेपी के नेता बाबुलाल मरांडी जी है करेसुरक्षित नहीं रह गया अब लोगतंत्र का जो लंदन में बात कहा वो जूट नहीं कहा परिणाम है यह आदालत ने फाइसला दिया है तो आदालत की फाइसला के विरोज भी तो इनको उपर की आदालत जानी चाहिए जारखंड की विधान सभा में बेल में आने से कोई मतलब नहीं है उनको भी पता है यह तो आज जान भुज करके वेल में आरहे ताकि आज जनता की सवालों की जवाब सरकार को देना नहीं पड़े और खास करके अस्थानी और जो नियोजन निति को लेकर के सरकार ने काया था कि चलते सत्र में हम जवाब देंगे चलते सत्र में तो जवाब नहीं दिया हम लोग उमीद कर रहे थे कि साइध आखरी दिन भी वो देंगे लेकिन अभी तो जिस प्रकार से सत्ता पच्किही विधायक और मंत्री तक वेल में आये तो इसे तो आप लगता नहीं है कि वो जनता की सवालों का कोई जवाब देंगे पूलिस ने अपने हिसाब से जवाब दे दिया युवाओं को सरकार ने कहीं थे कि हम जबाब देंगे जनता को सदन में आ करके हम बताएंगे क्या नीजन निती है लेकिन वो तो बताने से रहा लाटी चार कर रहे है नौज़ानों का अपनी हक के लिए वो लोग रड़ाई लड़ रहे हैं और उन लोग के ब्रटंदें चला रहे हैं एक आखरी सवाल आप लोग सभा नहीं चलने दे रहे हैं माफी माँभी माणगो माफी माँभी मांगो आप से प्रेवित हो कर यह सत्ता पक्ष नहीं कर सब्सक्राइब अपनी सब पुलिस जवाब लाठियों से दे रही है बेरोजगारों को सोचिएगा इसी लोग तंत्र की लड़ाई हमारे पुर्वजों ने लड़ी थी सुक्रिया www.thefollow-up.in